चेताली अपना ब्यूटी पालर खोलने की तयारी कर रही थी कि तभी भीतर घर के आंगन से उसे किसी लड़की के चीकने चिलाने की आवाजे आने लगी। चेताली अभी अभी सुगो सवेरे के सारे काम निपटाकर बाहर आई थी घर के बाहर की दुकान में ही उसने अपना ब्यूटी पालर खोल दिया दा, और उसका काम अच्छा था तो आस-पास के महले की आउरते भी उसके पास हिया आती ही, तो उसका काम अच्छा खासा चल जा कौन हो तुम और विक्रम को क्यों बुला रही हो क्या काम है तुम्हें वो लड़की कहने लगी भाभी मेरा नाम धन्या है मैं यहां से थोड़ी ही दूर स्थित चंदरपुरा नाम के गाउं में रहती हूं मैं एक बार अपनी सहली की शादी के समय उसे यहां लेकर आई थी तो आपने ही उसका मेकप किया था शायद आपको याद नहीं होगा चैताली ने कुछ सोचते हुए कहा अब मेरे पास तो बहुत से औरते आती रहती है मुझे तुम्हारा चेहरा ठीक से याद तो नहीं आ रहा है लेकिन तुम यहां मेरे घर में आकर मेरे देवर का नाम लेकर क्यों चिला रही हो उसके इस सवाल पर धनिया की आँखों में आसू आ गए और उसने भरे गले से कहा बाभी मैं क्या बताओं आपको आपका देवर विक्रम एक बार अपने कुछ दोस्तों के साथ घूमते हुए हमारे गाउं आया था उन लोगों को चलते चलते प्यास लगी तो वे लोग हमारे गाउं के कुए पर पानी पीने के लिए आ गए से योग से उस वक्त मैं उसी कुए पर पानी भर रही थी मैंने सभी को पानी पिला दिया लेकिन आपके देवर की प्यासी नजरे तो कुछ और ही पाने की आस में थी और दिन के बाद से विक्रम अक्सर अकेले ही बाइक लेकर गाओं में आने लगा कभी कभार वो मुझे थोड़ी बहुत बात्चित भी कर लेता था मुझे भी उसका साथ अच्छा लगने लगा था क्योंकि वो मेरे लिए कभी महंगे उपाहर लेकर नहीं आया बलकि हमेशा उसकी बातों में मेरे लिए परवाह जलकती थी कभी मेरे सिर में दर्द होता था तो वो खेतों के किनारे बैट कर मेरा सिर दबाने लग जाता था कभी मैं उदास रहती थी तो वो मुझे हसाने की कोशिश करता था और एक दिन उसने मेरे सामने अपने प्रेम का आईजहार भी कर दिया मैंने भी उसके प्रेम को स्विकार कर दिया मैंने तो सोचा था कि वो मुझे अपनी दुलन बना कर पूरे सम्मान के साथ अपनी जिन्दगी में शामिल करेगा धीरे धीरे दो साल बीट गए थे मैं जब भी उसे शादी करने की बात कहती थी तो वो मुझे टाल देता था और बस मुझे पर प्यार दुलार लुटाने लगता था लेकिन मैंने कभी भी उसे मर्यादा की रेखा पार नहीं करने दी मैं हमेशा उसे यही कहते थी कि शादी के बाद तो मैं तुम्हारी ही हूँ तो इतनी जल्दबाजी क्या है तुम्हें कभी कभी वह नाराज भी हो जाता था, लेकिन फिर भी मैं उसकी मांग पूरी नहीं करती थी, एक बार मेरे पिता जी की तवियत बहुत खराब हो गई थी, मेरी मा तो बहुत पहले ही दुनिया से चली गई थी, एक सप्ताहा तक संघर्ष करते करते जब वो धक गए तो उन्ह ने अपनी आके हमेशा हमेशा के लिए मूंद ली, मुझे पर तो दुखो को पहाड ही तूट पड़ा, जब एक सप्ताह के बाद विक्रम मुझे मिलने के लिए आया और उसे यह सब पता चला तो वह कहने लगा, आप मैं तुम्हें यहां अकेले किसके भरों से चुड़ू और वह तुम्हें स्विकार नहीं करेंगे, इससे अच्चा है कि पहले मैं शादी कर लेता हूँ, फिर जाकर उन्हें सब कुछ बताऊंगा और धीरे धीरे उन्हें मनाने की कोशिश करूंगा, मुझे भी उसकी बार ठीक ही लगी क्योंकि मैं भी विक्रम को खोना नहीं चा गया, मैं उसका इंतजारी करती रह गई, देखते ही देखते छे महीने बीद के थे, लेकिन उसके आने की कोई खबर ना मिली, लेकिन मेरे गर्व में उसका अंश चरूर पर रहा था, मैं ठीक से विक्रम के घर का पता भी नहीं जानती थी, इधर उधर लोगों से पूचते अबिवा कुछ बोलती, इससे पहले ही विक्रम अपने कमरे से निकल कर बाहर आया और गुसे में कहने लगा, भावी यह लड़की जूट बोल रही है, यह मेरा बच्चा नहीं हो सकता, उन लोगों की आवाज सुनकर कुछ और लोग भी आंगन में इकठा हो चुके थे, इत की पत्नी हूँ, लिक्रम गुसे से चीकते हुए बोला, भावी तुम उसकी बकवास बात पर ध्यान मत देना, यह कौन है मैं नहीं जानता, पता नहीं किसका पाप उठा कर मेरे सिर पर मढ़ने के लिए आ गई है, इसे अभी के अभी धक्के मार कर घर से बाहर निकाल दो, धन्या आवाक रह गई, उसने कहा, तुमने मेरे तन से प्यार किया था न, तुम्हें जो चाहिए था, तुम्हें मिल गया, तो आज तुम मुझे ठुकरा रहे हो, जाओ, मुझे भी ऐसे इंसान के साथ नहीं रहना, जो मुझे प्यार नहीं करता, लेकिन इतना याद रखन कि तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा जरूर मिलेगी, मैं तुम्हें बद्दुआ देती हूँ, इतना कहकर वो रोते रोते वहां से निकल गई, चैताली सन नसी खड़ी रह गई थी, निक्रम अपनी भावी के पास आया और कहने लगा, भावी तुम किस सोच में डू धनिया से माफी मांग लेना, तुम कह देना कि तुम इतने सारे लोगों की सामने यह बात स्विकार करने से घबरा रहे थे, देखो किसी लड़की की जिंदगी बरबाद मत करो, वरना तुम्हारी जिंदगी भी बरबाद हो जाएगी, कहते कहते चैताली हाफने लगी, तो विक्रम चीखने लगा, भावी, आपका दिमाग खराब हो गया है क्या, सच में औरते होती ही पागल और बेवकूफ है, वह धनिया कुछ भी बोलेगी, तो तुम यकीन कर लोगी, उसकी अवकात क्या है, जो मैं उससे माफी मांगूंगा, ऐसा लगता है, तुम ही मेरी जिं पाते हुए कहा, मुझे लगता है कि धनिया की बातों में जरूर कही न कहीं सचाई है, लेकिन हम सचाई का पता कैसे लगाएंगे, समीर ने कहा, तुम चिंता मत करो, मैं भी विक्रम से बात करता हूँ, समीर विक्रम की कमरे में गया, और कहने लगा, देखो विक्रम, जवा भी नहीं किया है, समीर खुश हो गया और कहने लगा, मुझे अपने भाई पर पक्का यकीन था, लेकिन बिटा मोहले में लोग तरह तरह की बाते बना रहे हैं, उन लोगों का मुझ बंद करना भी जरूरी है, हम एक काम करते हैं, हम एक डिने टेस्ट करवा लेते हैं, जिस भी ने उसके गाल पर एक जोर कतमचा मारते वे कहा, आगर तू बेगुना है, तो फिर तेरे चेहरे का रंग के उतर गया, इसका मतलब सचमुच वह बच्चा तेरा ही है, देख अब जूट मत बोल, वरना मैं पुलिस के पास चला जाओंगा, विक्रम अपने भाईया के कद पत्नी के रूप में स्विकार करना होगा, और यही मेरा आखरी फैसला है, विक्रम नाराज हो गया और कहने लगा, नहीं भाईया, मैं ऐसा बिलकुल भी नहीं करूँगा, मैं ऐसी अनपण और गवार और अउरत को अपनी पत्नी नहीं बनाऊंगा, उन लोगों की बहस सु पत्नी के लिए तयार ही नहीं था, तब अनुपम जी ने अपने बड़े बेटे से कहा, सुनो बेटा, तुम धनिया और उसके बच्चे को लेकर घर आओ, वह हमारे घर की बहु है, विक्रम उसे अपनी पत्नी नहीं मानता तो ना सही, लेकिन मैं अपनी बहु को ऐसे दर- अपनी गलती सुधार करने के बावजूर, अपनी गलती को सुधार न नहीं चाहते हो, विक्रम ने गुस्षे में कहा, अरे गलती सुधार नहीं है, तो मैं अभी जाकर उसे और उसके बच्चे को खत्म कर देता हूं, जब कोई आवाज उठाने वाला ही नहीं बचेगा, त अपने घर में आश्रे दिया क्योंकि उन्हें डर था कि विक्रम गुस्से में आकर धनिया को नुक्सान भी पहुंचा सकता है जब धनिया घर आ गई तो विक्रम गुस्से में अपना सामाल लेकर घर से निकल गया और उपम जी को ऐसी नलायक ऑलाग पर बहुत शर्मिंदगी मैसूस हो रही थी लेकिन वक कर भी क्या सकते थे धनिया अब उस घर में रहने लगी थी सभी लोग उसकी हर जरूरत का ध्यान रखते थे विक्रम ने कभी भी पलट कर उस घर की और नहीं देखा बीच में उसके पिता जी की तवित बहुत खराब हो गई थी तो समीर ने वि पलती की तुम घर से भाग गए जरूरत के समय तुम घर वापस नहीं आए और उपर से अब तुम्हें हिस्सा चाहिए मैं अब तुम्हें कोई हिस्सा नहीं दूगा तुम्हारे हिस्से की संपत्ती में धनिया और उसके बच्चे के नाम करता हूं अब तुम यहां से चले जाओ और जीवन में दुबारा कभी अपनी शक्ल मत दिखाना तुम्हारे जैसे स्वार्थी बेटे का बाप कहलाने से अच्छा है कि मैं एक बेटे का बाप ही कहला हूँ इतना कहकर उन्होंने मुझ फेड लिया उनकी पलकों से दो बूंद आसु गिर पड़े विक्रम भी अ आपको क्या लगता है क्या आनुपम जी ने ऐसे बेटे को सबक सिखा कर सही किया था या नहीं अपने विचार कमेंट करके जरूर बिताईएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए लाइव टेल्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दन्यवाद